हर खबर पर होगी आपकी पकड़। सब्सक्राइब कीजिए द न्यूज़ पथ, सड़क से संसद तक की खबरों के लिए।
आप रालोसपा में प्रदेश प्रभारी भी रह चुके हैं आईटी सेल का, क्यों उसको छोड़ दिया?
छोड़ने का कारण
नमस्कार दर्शकों, the news पथ के साथ मैं नरेंद्र बसंत स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने चैनल में। दर्शकों, यूं तो बिहार विधानसभा की जो सरगर्मियां थी वो अब ठंडी हो गई और अब जो है पंचायती राज की जो समस्या और जो सरगर्मियां हैं वो तेज़ हो चली हैं। इस क्रम में हमसे बातचीत करने के लिए विनय कुमार रावत उर्फ युवराज बसुधरी जी, जो कि itarahi पश्चिमी से इस बार जो है जिला परिषद के भावी उम्मीदवार हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इस बार ये कौन-कौन से ऐसे मुद्दे हैं जो मुद्दे को लेकर इस चुनाव में कूदे हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत।
जी वेलकम.
कौन-कौन से वो मुद्दे हैं जो कि आप चुनाव में कूदे हैं जिला परिषद के?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हम बहुत दिनों से राजनीति में हैं, लेकिन चुनाव नहीं लड़ना चाहते थे। पहली बार हमको ये इच्छा हुई कि हम चुनाव लड़ें। itarahi पश्चिमी जिला परिषद जो है वो अति पिछड़ा के लिए सुरक्षित है और हम लोग अति पिछड़े से आते हैं, तो हमारी भी इच्छा हुई कि हम चुनाव लड़ें।
हम्म, हम्म,
समस्याएं बहुत बड़ी हैं और जिसमें सबसे बड़ी समस्या है itarahi मार्केट की। हमारा itarahi बाज़ार बक्सर ज़िला का सबसे तीसरा बड़ा बाज़ार है, बक्सर, डुमरांव और itarahi।
हम्म,
तीसरे नंबर के बाज़ार में कहीं भी शुद्ध नाली की सुविधा नहीं है, सबसे बड़ी समस्या है।
हम्म,
यहाँ पर पानी निकास की कोई व्यवस्था अभी तक अच्छा ढंग से नहीं हुआ है। दूसरी समस्या है कि हमारे गांव देहात के औरतें आते हैं, मतलब कि लगभग सौ गांव का मार्केट यहाँ पर होता है। लोग आते हैं तो यहाँ पर कोई शौचालय और पेशाब करने की व्यवस्था नहीं है। बहुत बड़ी समस्या है हमारे बाज़ार की, जो itarahi पश्चिमी में itarahi पंचायत भी आता है।
हम्म। अभी जो जिला परिषद है वो नहीं कराए हैं सब व्यवस्था।
अब वो कितना कराए हैं, लेकिन हमको तो कुछ कहीं कुछ नहीं दिखा है।
बहुत सारे कैंडिडेट खड़े होंगे, आप में क्या ऐसी खूबी रहेगी जिसको लेकर जनता आपको वोट करेगी?
सबसे खूबी ये खूबी कुछ नहीं है, हम जनता के बीच में रहते हैं। itarahi मार्केट में हम पंद्रह सालों से हैं।
हम्म, हम्म,
यहाँ पर हम लोग राजनीति में मतलब देखते हैं, बहुत निचली स्तर से हम लोग देखते हैं।
हम्म,
यहाँ पर हमारे विचार में जनता हमको इसलिए वोट करेगी कि itarahi पश्चिमी में जितने भी उम्मीदवार जीते, उन्होंने itarahi पश्चिमी क्षेत्र के लिए कुछ नहीं किया, केवल अपने जेब भरने के लिए सारे काम किए हैं। इसीलिए हमें उम्मीद है कि जनता हमें इस बार ज़रूर जिताएगी। हम उनके ज़मीनी मुद्दे को हर हाल में ऊपर तक पहुंचाएंगे और उनके कार्यों को सफल करने का प्रयास करेंगे।
लॉकडाउन पाँच से छः महीने तक रहा, इसमें आपने क्या किया गरीबों के लिए?
सर, लॉकडाउन तो था ही और itarahi मार्केट में हम लोग हैं, यहाँ पर किसी को आना आने का प्रतिबंध था, बहुत मुश्किल से हम लोग आते थे और सोशल मीडिया के ही माध्यम से हम आवाज़ उठाते रहे अपने घर से ही।
हम्म, हम्म, हम्म,
और हम लोग थोड़ा निम्न वर्ग से आते हैं, स्थिति उतनी अच्छी है, वरना हम जनता को आर्थिक सहयोग भी बहुत बढ़िया तरह से करते हैं।
किए हैं?
नहीं करते, किए नहीं हैं, आवाज़ उनकी उठाए हैं।
हम्म, अगर आप जीतते हैं तो सबसे पहले प्राथमिकता आप किसे देना चाहेंगे?
अगर हम चुनाव जीतते हैं तो पहले itarahi पश्चिमी क्षेत्र का गरीब गुरबों का गांव जहाँ जहाँ है वहाँ स्थिति बहुत खरी, मतलब बहुत ही ख़राब है। बहुत सारे पंचायत प्रतिनिधि जीत कर गए, लेकिन उन्होंने उन लोगों के बारे में नहीं सोचा। प्रतिनिधि का पहला काम है कि वो जनता को, जो निम्न स्तर के लोग हैं, उनकी बातों को उठाए या उनके लिए कुछ करे, ब्लॉक स्तर पर, जिला स्तर पर, प्रदेश स्तर पर। अगर वहाँ न हो तो जो है राष्ट्रीय स्तर पर जाए, लेकिन जनता के लिए कुछ करे। उन लोगों ने आवाज़ भी नहीं उठाया है।
आप रालोसपा में प्रदेश प्रभारी भी रह चुके हैं IT cell का, क्यों उसको छोड़ दिया आप?
अ, छोड़ने का कारण कुछ खास नहीं था। पार्टी ने हमको बहुत बड़ा सम्मान दिया, पूरा buxar जिला से लेकर के पूरा प्रदेश तक, यहाँ तक कि मध्य प्रदेश रालोसपा के लोग भी हमको बहुत चाहते थे। लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि लॉकडाउन के चलते स्थिति दयनीय हो गई और सब कुछ देखकर चलना पड़ता है। हम इसीलिए जो है समय नहीं दे पाए चुनाव में। चुनाव में पार्टी को समय नहीं दे पाएंगे, इसीलिए हमने जो है पार्टी छोड़ दिया।
अगर फिर से पार्टी बुलाएगी तो क्या लगता है ज्वाइन करिएगा?
नहीं, अभी तक तो कोई संभावना नहीं दिखता है। अब बाद में जो होगा, अभी कुछ दूर दूर तक कुछ संभावना नहीं है कि हम ज्वाइन करेंगे।
अंत में आप लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम जनता को यही संदेश देना चाहते हैं कि प्रतिनिधि तो बहुत सारे जीत कर जाते हैं, लेकिन जनता के बारे में कुछ करते नहीं हैं और कुछ अपनी आवाज़ भी नहीं उठाते हैं। करना तो बहुत दूर की बात है। जीतने के बाद itarahi पश्चिमी जिला परिषद का आप ज़मीनी स्तर से अगर उसको खंगालिएगा, जनता से पूछिएगा, तो लोग जीतने के बाद, चुनाव जीतने के बाद जनता के बीच में गए ही नहीं हैं। इसलिए हमें उम्मीद है कि जनता जो है हमारी बातों को समझेगी, हमें इस बार मौका देगी इस बार अगर itarahi पश्चिमी की जनता हमको मौका देती है तो उनके लिए हम बहुत कुछ करने के लिए मतलब कि हर संभव प्रयास करेंगे कि जनता को हर सुविधा उपलब्ध हो।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद जोड़ने के लिए।